नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आज एक कहानी आप सभी लोगों को सुनाने जा रहा हूँ जो कि सत्य कहानी है। मैं बात कर रहा हूँ सिद्धार्थ सिहाग की। ये बातें तो काफ़ी पुरानी हैं, लेकिन आप सभी लोगों के लिए ये वीडियो देना मेरे लिए इसलिए ज़रूरी था क्योंकि किसी भी प्रकार की कठिन समय में भी व्यक्ति का मनोबल कभी भी गिरना नहीं चाहिए। इसके सीधे उदाहरण हैं सिद्धार्थ सिहाग, जिन्होंने भी अपनी जीवन में बहुत ढेर सारी कठिनाइयाँ देखी, मगर अपनी जुनून के आगे अपने लक्ष्य को भी छोटा साबित कर दिया। तो जहाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं वर्तमान ias sidharth sihag की, जिनके विषय में कुछ रोचक जानकारी आप सभी लोग को बताना चाहता हूं, जिससे मैं चाहता हूं आप सभी लोग मोटिवेट हों और अपने कर्तव्य हैं, ये भी मैं आप सभी लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। तो जिस व्यक्ति की आप फोटो देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये हैं सिद्धार्थ सिहाग। न्यूज़ काफ़ी पुरानी है, मगर पुरानी न्यूज़ पे ना जाते हुए आज भी इनकी जो मोटिवेशन है वो इंसान के लिए वर्तमान की स्थिति बन सकती है, अगर आप सभी लोग भी चाह लें तो। पहले बने जज, फिर बने IPS, उसके बाद भी नहीं रुके, फिर हुआ IAS बनने का सपना पूरा। जाने इन्हीं की जुबानी आप सभी लोग को इनकी कुछ कहानी हम बताना चाहते हैं। मोटिवेशनल स्टोरी है। आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे प्रशासनिक अधिकारी की जिन्होंने अपनी मेहनत के बल पर न सिर्फ मंजिल पाई बल्कि ऐसे ही समकक्ष अनुभव भी साथ में लिए। सरकारी नौकरी पाना ही खुद एक ओलंपिक मेडल की भांति हो गया है, उसमें भी सिविल सेवा जैसी नौकरी हासिल करना एक बड़ी कामयाबी होती है। बात कर रहे हैं एक ऐसे IAS ऑफिसर की जिन्होंने मंजिल न मिलने तक विकल्प चुना और उनके साथ-साथ मंजिल पाने की कोशिश भी जारी रखी। जी हाँ दोस्तों, जीवन में संतुष्टि और जिद दोनों में बहुत फ़र्क है। कुछ हासिल करना और एक अपनी इच्छा अनुसार पाना बड़ा मुश्किल है। विकल्प मिलने पर खुशी होती है, लेकिन दिल में जज्बा मंजिल पाने का होना चाहिए, जैसा कि सुहा-, सिद्धार्थ सिहाग ने कर दिखाया। विकल्प को चुनो और स्वीकार करो, मगर जब तक मंजिल न मिले मेहनत करते रहो। आज हम आपको बता रहे हैं हरियाणा में हिसार जिले के एक छोटे से गांव निवासी, जो कि सिवानी बोलान में जन्मे सिद्धार्थ सिहाग, जिन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई पंचकुला में की।
सिहाग की पत्नी रुक्मणी सिहाग भी IAS हैं, जो वर्तमान में डूंगरपुर जिला परिषद सीईओ में बूंदी में कलेक्टर बनाए गए हैं। सिद्धार्थ सिहाग के पिता दिलबाग सिंह हरियाणा में चीफ टाउन प्लानर से सेवानिवृत्त हुए हैं। उनका छोटा भाई सिद्धार्थ दिल्ली में जज है। सिद्धार्थ सिहाग की पढ़ाई और उनके IAS बनने तक का सफ़र युवाओं के लिए बहुत ही प्रेरणादायक है। इनकी आखिरी मंजिल और दिल में जज्बा था कि ये IAS ऑफिसर बनकर समाज की सेवा करेंगे। इसके लिए इन्होंने मेहनत की, लेकिन सभी तरह की परीक्षाओं में भाग लिया। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में अपनी नौकरी का आकलन करना भी एक मंजिल तक पहुंचने का हिस्सा था। IAS बनने तक के सफ़र से पहले इन्हें न्यायिक सेवा का रास्ता मिला। इसके बाद सिविल सेवा में चयन हुआ और रैंकिंग कम होने के चलते पुलिस सेवा में आए, लेकिन मंजिल तो भारतीय प्रशासनिक सेवा की ही थी। मंजिल पाने के लिए तैयारी लगातार चल रही थी और नौकरी भी चल रही थी। मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक लक्ष्य की ओर हार्ड वर्क के साथ परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आप मंजिल को ज़रूर हासिल करेंगे। आप चाहे जो सोच लें, वह सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी। सिद्धार्थ सिहाग ने कॉलेज में आने के बाद ही ठान लिया था कि प्रशासनिक अधिकारी बनना ही है। इसके लिए बहुत मेहनत की। सिद्धार्थ सिहाग स्कूलिंग के बाद पंचकुला से सीधे हैदराबाद गए। सिद्धार्थ सिहाग के अनुसार दिल्ली जुडिशरी सर्विस परीक्षा पास करने के बाद दिल्ली के सिविल जज मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट पर चयन हो गए। ट्रेनिंग कर ही रहे थे कि IAS का परिणाम आ गया और 148वीं रैंक मिली, जिन्हें IPS कैडर मिला। और मैं नेशनल, इन्होंने कहा कि मैं नेशनल पुलिस एकेडमी हैदराबाद गया। IPS की ट्रेनिंग के साथ ही IAS बनने का सपना नहीं छोड़ा और उसकी तैयारी साथ में जारी रखी। IAS की परीक्षा पूरा पूरी तैयारी के साथ दी और इनको सीधे 148 से बयालीसवीं रैंक मिली। इसके लिए इन्होंने कोचिंग नहीं की, नियमित रूप से पढ़ाई जरूर की। दस दस घंटे की पढ़ाई अपनी चालू रखी। मैं आपको बता दूं, तीनों ही कंपटीशन के लिए किसी भी प्रकार की कोचिंग नहीं की। IAS की तैयारी के दौरान इंटरनेट से पुराने IAS के अनुभव जरूर लिए। मैं आपको बताना चाहूँगा कि वर्धा के तत्कालीन कलेक्टर के ब्लॉग से भी नोट इनको मददगार रहे और बाकी पूरा फोकस पढ़ाई पर। आज के दौर में सामान्य ज्ञान पर पूरा फोकस होना चाहिए। प्रतियोगी परीक्षाओं में सबसे अहम और महत्वपूर्ण पार्ट सामान्य ज्ञान है, जिसमें अपनी मजबूत पकड़ के साथ परीक्षा में कामयाबी हासिल की जा सकती है। वर्तमान में उदयपुर नगर निगम के कमिश्नर और स्मार्ट सिटी सीईओ से उन्हें नई अशोक गहलोत सरकार में झालावाड़ा में कलेक्टर बनाया गया है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों ने इनकी कहानी को सुना और जाना, मैं उम्मीद करता हूं कि आपके जीवन के लिए एक मोटिवेशन ये अवश्य होंगे, क्योंकि किसी भी इंसान के आगे, उसकी मेहनत के आगे कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं होता है।
यहाँ पे सरकारी नौकरी एक निकालना मुश्किल हो जाती है। एक इंसान जज के बाद IPS और IPS के बाद IAS, ये किस हिसाब से है, एक बार अगर इस कहानी में आप सभी लोग स्वयं घुसेंगे तो आपको समझ में आएगा। हाँ, मैं मानता हूँ काफ़ी लोगों का मानना ये होगा कि वाइफ IAS थी, छोटा भाई जज, पिताजी सरकारी नौकरी से रिटायर्ड हुए थे, बैकग्राउंड अच्छा रहा होगा, लेकिन संघर्षों का जो सिलसिला होता है ना दोस्तों, वो मन में कितना भी कुछ रहने के बाद भी लगातार लगी रहती है, जो असल में मेहनत करने वाले छात्र होते हैं। ये कहानी मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग के जीवन के लिए बहुत ही मोटिवेशन देगा। वीडियो अच्छा लगा और लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्त यार से भी इस वीडियो को शेयर करें। बाकी आपको पता है आयोग के सब तरफ से कोई भी अपडेट चैनल के माध्यम से तुरंत आप सभी लोग को प्राप्त हो ही जाएगी। सबसे सटीक और अच्छी खबर। बस आप सभी लोग साथ दें, सहयोग करें। बहुत बहुत धन्यवाद।